कि नमस्कार आप सभी लोगों को हमारा प्रणाम आज थोड़ा साम चर्चा करेंगे काफी लोग पूछते हैं कि हम टीचर ट्रेनिंग क्यों करें टीचर ट्रेनिंग करने का फाइदा क्या है टीचर ट्रेनिंग कौन कौन कर सकते हैं तो जो सबसे पहला चीज है देखियो योग शिक्षा है जो एक स्वस्त जीवन जीने के लिए एक शांति पूर्मग जीवन जीने के लिए एक अध्यात्मिक जीवन जीने के लिए किया जात तो जो हमारे यहां टीचर ट्रेनिंग कोर्सेज हैं उनका सबसे पहला महत्व यही है कि हम यहां से आपको एक अच्छा व्यक्ति जो शांती पूर्वक अपना अध्यात्मिक जीवन अपना फिजिकली फिट मेंटली फिट जीवन जीए और आगे लोगों को भी प्रेरित करें उसी तरीके से जीवन जीने के लिए यह हमारा भी एम है हमारा भी यह संकल्प है और यही योगा का भी एम है जितने भी हम यह योग अभ्यास कर रहे हैं सबका एम यही है एक सामती पूरवक जीना अध्यात में पूरवक जीवन शारिर एक स्वस्त जीवन जीना और लोगों को भी प्रेरित करना है यह सबसे पहली चीज़ दूसरी चीज़ टीचर ट्रेनिंग कोर्स यहां आके हम सब को इजाज़त देते हैं आप कर सकते हैं चाहे वो टीचर ट्रेनिंग कोर्स हो चाहे कोई भी कोर्स हो हम इस कोर्स में जो हमारे अन्य कोर्स है उनमें यही सिखा रहे है योगा प्रक्रिया है योगा आपकी प्रैक्टिस आपको अलग अलग प्रैक्टिस सिखा रहे हैं आपे स्वास्त जीवन जी सकें एक अच्छा जीवन जी सकें जी सकें कि अपने को मैंट़ि पीस्फुल कैसे रखना है फिसिकली हल्दी कैसे रखना है इस्पिछwalी हल्दी कैसे रखना है तो यह कूर्स हर वेक्ति के लिए है चाहे आप अध्यापक बनना चाहें चाहे आप ये स्वयम के लिए सीखना चाहते हैं और हर बारी यही कहा जाता है आप अध्यापक तभी बन सकते हैं जब आप अपने को सिक्षित करने में सफल हैं तभी आप एक अच्छे अध्यापक बन सकते हैं जब आप स्वयम को गाइट करने में सफल हो जब स्वयम जानते हो कि आपको किस तरीके से योगा अभ्यास करना है किस तरीके से मांसिक संतुलित रहना है किस तरीके से गलत ऐसे पदारतों का उप्योग नहीं करना जिससे आप मांसे शारेरिक कमजोर हो तो अगर आदमी ये सीख गया कि अपने को कैसे गाइट करना है उसके बाद दूसरे वेक्तियों को गाइट करना सिक्षित करना बहुत ही असान हो जाता है तब वो आपके अंदर से स्वभाविक रूप से निकलता है नेच्रली कोई फिर वो एफ़ॉर्ट फूल एक्ट नहीं होता है एफ़ॉर्ट लेस्ली ग्यान आपके अंदर से निकलेगा और लोगों को भी बहुत ही भला करेगा कल्यान करेगा सबका तो दूसरी चीज जो हम कोर्सिस प्रोवाइड करा रहा है उनमें कोई क्राइटीरिया नहीं है जो क्राइटीरिया है वो यही है कि आपका मन साफ होना चाहिए योग अभ्याद सीखने के लिए और यहाँ पे जितने भी गुरुजन है जितने भी यह अध्यापक है वो सब हमेशा दिश्वार्थवाउ से आपकी सेवा करने कdoor त्यार है यह पूरा स्कूल ही आपकी सेवा करने कдо लिए त्यार है तो ये हम इस वीडियो के मादियम से आप सब किपरती रखना चाहते थे और बहुत अच्छी तरीके से यहां सिखा जाता है बहुत अच्छी तरीके सो पॉदाया जाता है भोजन भी बहुत सुद्ध साकाहारी साफ सुत्रा प्रोवाइट किया जाता है जो हमारे शरीर के लिए बहुती हलका और बहुती लाबदायक यहां पे जितने भी अध्यापक लोग आपको आसनों का अभ्यास कराएंगे वो भी बहुत अच्छे अध्यापक है अनुभब भी है साथ में एक अंदर चाहा भी है लोगों को शिक्षित करने की और इतने भी यहां थियोरी सब्जेक्ट के टीचर्स है जो आपको ध्यान सिखाएंगे सब अन्भवी हैं और सब आपको सिखाने के लिए अपने कार रिख लिए बिलकु निस वार्थ भाव से आपकी सेवा करेंगे तो इसमें एसा कही नहीं सोचना कि यहum नहीं कर सकते हैं यहाप स्वाम के लिए भी कर सकते हैं और मेरा यह मनना है कि पहले हमें स्वाम के लिए ही करना चाहीए जाए वो कोई सा भी कोर्स हो therefore अगर हमें feel होता है we are ready now we can live the way we want to live हम जी पा रहे हैं जैसे हम जीना चाह रहे हैं हम कर पा रहे हैं वो कारे जो हम करना चाह रहे हैं और जो हम नहीं करना चाह रहे हैं उन्हें हम साइट करने पे सफल है तो समझी आप बिल्कुल तैयार है एक सिक्षक बनके लोगों को सिक्षा देने के लिए आशा करते हैं कोई हमने पॉइंचोड़ा ना हो स्कूल का वात है और रन भी बहुत अच्छा है जाए स्कूल है बहुत अच्छी जगा यह स्थित है बहुत सामती पूरवक है जो योग के लिए होना चाहिए क्योंकि यह एक तरीके का आप समझी यह आपरेशन है जहां आप अपने हर शरीर के अंग में काम करेंगे तो इसके लिए हमें प्रकर्तिक की गोद में होना जरूरी है यहाँ नदी भहरा है इसके पीछे आप इससे देख सकते हैं आप इस वीडियो के माद्याँ से भी सांती का अनभव कर सकते हैं चारों तरफ पहाड़ हैं आसपास मंदिर है आश्रम है जहरने हैं और आपका टाइम बिताने के लिए नेचर फुल वो हैं छोटे फुटे तलाब पूल्स तो बहुत अच्छी जगाएं हैं रहने के लिए आश्रा करते हैं आप सबी लोगों से मिलने का अफसर मिलेगा जीवन में और आप लोगों के साथ योग की सिक्षा को शेर करने का अनभव मिलेगा हमारे यही प्रत्न है कि आप इस कोर्स से अच्छा जीवन जी सके और लोगों को भी प्रयरित कर सके बहुत बहुत धन्यवाद हमें सुनने के लिए आप सब को हमारा नमस्कार